RIM Defence academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से RIM Defence academy ऐप। नमस्कार, rajasthan police constable written exam लगा है, उसकी आंसर की अपलोड कर दी गई है, पेपर अपलोड हो गया है वेबसाइट पर, तो उसकी सारी जानकारी आज आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। एक एक स्टेप आपको बताऊंगा कि कैसे आपको अपना पेपर चेक करना है, ओएमआर शीट से कैसे मिलान करना है, नेगेटिव मार्किंग क्या होती है, कैसे आपको पूरा अपना स्कोर पता करना है, कैलकुलेट करना है। और उसके बाद में अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट लगता है, अगर आपको लगता है कि मेरा ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सही है, आपके पास उसका प्रूफ है, तो उस कंडीशन में आप आपत्तियां कैसे दर्ज करा सकते हैं, कितने क्वेश्चंस की आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, इन सारी चीजों पे आज अपन बात करने वाले हैं। साथ ही मैं आपको cut off के बारे में भी थोड़ी सी चीजें बताऊंगा, इसमें cut off क्या रह सकती है, कौन से बच्चों को फिजिकल तैयारी करनी चाहिए, फिजिकल की जो मेरिट है वो क्या रहने वाली है, फिजिकल के लिए कॉल कब तक हो सकते हैं, कब तक आपके फिजिकल होंगे, फिजिकल में क्या-क्या होगा, इन सारी चीजों पे अपन डिस्कस करेंगे। तो जो बच्चे पहली बार चैनल पे हैं, जो बच्चे आज मुझे पहली बार सुन रहे हैं और rajasthan police constable की तैयारी आप भी कर रहे हैं, आपने भी रिटन एग्जाम दिया है, तो आपके लिए आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं लगातार हमारे साथ बने रहने के लिए, फिजिकल तैयारी करने के लिए। और जो बच्चे नियमित स्टूडेंट हैं वो वीडियो को पूरा देखिए, लाइक करिए और अच्छा लगता है तो शेयर भी करना है। तो देखिए एक एक स्टेप में आपको बता रहा हूं क्या क्या चीजें करनी होंगी। सबसे पहले गूगल पे जाना है, यहां आपको सर्च करना है Rajasthan police home. Rajasthan police home में जैसे अपन जाएंगे तो rajasthan police की वेबसाइट खुलेगी, H T T P S oblique P O L I C E dot Rajasthan dot G O V dot in. इस पे आपको ओके करना है। जैसे आप इसको ओके करेंगे तो इस तरह से दो तीन चीजें आपको सामने दिखेंगी स्क्रीन के ऊपर। Rajasthan police constable recruitment दो हजार इक्कीस, click here to raise objection and view your question paper and answer key. हमें इस पे क्लिक करना है, view your question paper and answer key. इस पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लॉगिन के लिए एक फॉर्म आपको दिख रहा है, जिसमें सबसे पहले आपको रोल नंबर डालने हैं। मैं एक रोल नंबर इसमें डाल देता हूं जिससे कि आपको मैं सारी चीज दिखा पाऊं। इसके बाद में दूसरा जो कॉलम है इसमें एप्लीकेशन नंबर चाहिए आपको, ये आपको एडमिट कार्ड पे दिए हुए हैं, तो एप्लीकेशन नंबर में अपन डाल रहे हैं, एप्लीकेशन नंबर डाल दिया। अब इसके बाद में एक कोड दिया हुआ है नीचे, वो सात अंकों का है, वो आपको सेम यहाँ टाइप करना है। अब इसके बाद में लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से इंस्ट्रक्शंस सबसे पहले खुलेंगे। जो इंस्ट्रक्शंस है वो आपको ध्यान से एक बार पढ़ लेने हैं, मैं आपको एक बार बता देता हूं। जो पहला इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है उसमें है कि दर्ज की गई प्रत्येक आपत्ति के लिए उम्मीदवार को पचास रुपए का भुगतान करना होगा, यानी कि प्रत्येक आपत्ति, एक क्वेश्चन की आपत्ति के लिए पचास रुपए आपको पे करना पड़ेगा। कैसे पे करना है मैं बताऊंगा आगे आपको। उसके बाद में है अपनी आपत्तियों को कहने से पहले कृपया निर्देशों को ध्यानपूर्वक आप पढ़ लें। तीसरा है अपने प्रश्न पत्र को देखने के लिए प्रश्न पत्र टैब पर जाएं। अपनी आपत्तियों को बताने के लिए आपत्तियां टैब के प्लस बटन पर क्लिक करें।
अपनी आपत्तियों को बताने से पहले प्रश्नों और उत्तरों को ध्यान से पढ़ लें। ऐसे जल्दीबाजी में नहीं पढ़ना, आपको आराम से प्रश्न को पढ़ना, आंसर को पढ़ना और उसके बाद में डिसाइड करना है कि मेरा सही है या गलत है या क्या गलती है उसमें। आपत्ति केवल अंग्रेजी भाषा में ही दर्ज की जानी चाहिए। अस्पष्ट आपत्ति का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। यदि आपत्तियां हिंदी में उठानी है तो उम्मीदवार कागज पर लिख सकते हैं और उसकी स्कैन कॉपी अपलोड कर सकते हैं। केवल प्रश्नों और उनसे संबंधित विकल्पों के लिए आपत्तियों को प्रस्तुत किया जा सकता है। एक बार सबमिट कर दी गई आपत्तियों को बाद में बदला नहीं जा सकता है। टिप्पणी कॉलम में अपनी आपत्ति के कारण को स्पष्टता से लिखें। बिना किसी टिप्पणी या संदर्भ वाली आपत्तियों पर ध्यान नहीं दिया जाएगा और उन्हें अस्वीकार कर दिया जाएगा। मैं एग्जाम्पल से बताऊंगा आपको, अभी टेंशन मत लो। आपत्ति सबमिट करने से पहले उम्मीदवार को समर्थन दस्तावेज अपलोड करना आवश्यक है। अपलोड आपको दस्तावेज साथ में करना पड़ेगा। 400 केबी की का अधिकतम आकार का समर्थन दस्तावेज पीडीएफ प्रारूप में होनी चाहिए और एक प्रश्न के लिए अधिकतम 3 समर्थन दस्तावेज अपलोड किए जा सकते हैं। और उत्तर अनंतिम उत्तर कुंजी पर आधारित है। आपत्ति प्रबंधन के बाद अंतिम उत्तर कुंजी में उत्तर बदल सकता है। मूल्यांकन अंतिम उत्तर कुंजी पर किया जाएगा। और इसके लिए डिक्लेरेशन है कि मैं घोषणा करता हूं कि मैंने उपरोक्त सभी निर्देशों को ध्यान से पढ़ा है और मैं आगे बढ़ने के लिए तैयार हूं। इसके बाद में आपको इसको क्लोज करना है। क्लोज करते ही इस तरह से डिटेल खुल जाएगी। यहाँ रोल नंबर आएगा, एप्लीकेंट का नाम आएगा, डेट ऑफ बर्थ आएगी, मोबाइल नंबर आएगा। इन सबको आपको मिलान कर लेना है, आपकी ईमेल आईडी आएगी। इसके बाद ये पर्सनल डिटेल है और इसके साथ में ये ऑब्जेक्शन वाला कॉलम है। तो यहाँ ऑब्जेक्शन पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से एक your selection, आपत्ति दर्ज करने के लिए यहाँ क्लिक करना है, क्लिक टू रिफ्रेश। तो इसमें हमें आपत्ति फॉर्म भरने के लिए यहाँ क्लिक करना है। आपको पेपर देखने के लिए भी यही करना पड़ेगा, इसी से आपको पेपर भी दिख जाएगा साथ साथ। अभी आपको आंसर की और पेपर आपके सामने आने वाले हैं, जिसमें डेट ऑफ एग्जाम, इस कैंडिडेट का 15 मई को एग्जाम था, पहली शिफ्ट में था। प्रश्न पत्र श्रृंखला यहाँ दी हुई है, श्रृंखला क्या थी, तो इसके लिए हम इस तरह से जब इसको क्लिक करेंगे तो A B C D E F G H आ रहा है। आपके एडमिट कार्ड पे लिखा हुआ होगा कि आपको कौन सी श्रृंखला का पेपर था, ए था, बी था, सी था, डी था। मैं इसमें ए सेलेक्ट कर रहा हूं। ए पे जब मैं क्लिक कर रहा हूं तो दो ऑप्शन नीचे आ गए, click here to download question paper for objection. यहां से पेपर आप डाउनलोड कर सकते हो और यहां से आप आंसर की डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको पेपर दिखा देता हूं। यहां पर क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो आपका ये पेपर इस तरह से खुल जाएगा। आप मिलान कर लीजिए, ए श्रेणी का जो पेपर था वो आपका इसी तरह से था क्या, ऐसे ही क्वेश्चन उसके अंदर दिए हुए थे क्या। एक बार पूरे पेपर को आप इस तरह से देख लीजिए। क्वेश्चंस आप आराम से एक बार अंदाजा आपको याद होगा थोड़ा थोड़ा कि कौन से क्वेश्चन क्या इसी क्रम में थे, क्या इसी तरह से थे क्या। इसके बाद में हम पेपर से हम बैक चले जाएंगे। पेपर हमने देख लिया, पूरे क्वेश्चन हमने देख लिया, आप इसका प्रिंट भी ले सकते हो।
स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। इसके बाद में click here to download answer key, यहां से हम आंसर की देखेंगे तो ये आंसर की आ गई। क्वेश्चन नंबर पहले में डी ऑप्शन है, दूसरे में सी है, तीसरे में सी है। ये आप अपनी आंसर की जो आपको एक मिली है, आंसर शीट जो आपको एक कैंडिडेट कॉपी मिली है, उसमें से आप मिलान कर लीजिए। उसमें मिलान करने के बाद में क्या होगा, आपको इसमें तीन तरह के क्वेश्चन नजर आएंगे। एक क्वेश्चन वो जो आपके सही होंगे, एक क्वेश्चन वो आपके जो गलत होंगे, एक क्वेश्चन वो जो आपने अटेम्प्ट नहीं किए हैं। तो जो आपने अटेम्प्ट नहीं किए हैं उनको आप छोड़ सकते हैं, वो ना सही में काउंट होंगे ना गलत में काउंट होंगे। जितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं उसमें से नेगेटिव मार्किंग कटेगी वन बाई फोर। जितने क्वेश्चन आपने गलत किए हैं उनमें चार का भाग लगा दो। मान लो आपने चालीस क्वेश्चन गलत किए हैं, चालीस क्वेश्चन के अंदर चार का भाग लगाएंगे तो दस क्वेश्चन के सही में से नंबर कटेंगे। अगर आपने टोटल एक सौ चालीस किए थे जिसमें से सौ सही हुए हैं और चालीस आपने गलत कर दिए, दस का आपने कुछ भी नहीं किया, तो जो गोला आपने काला नहीं किया है वो तो बाहर निकल जाएंगे, वो न सही में काउंट होंगे ना गलत में काउंट होंगे जो आपने छोड़ दिए। अब उसके बाद में जो आपने गलत कर दिए चालीस, उनके दस सही के नंबर कटेंगे, तो आपके सही हुए थे सौ, तो उसमें से दस और कम हो जाएंगे, तो आपका जो पूर्णांक होगा वो सिर्फ नब्बे होगा। यानी सौ सही करने के बाद में भी चालीस गलत करने की वजह से आपको नेगेटिव मार्किंग में दस का नुकसान हो गया, यानी कि आपके मार्क्स होंगे नब्बे। इस तरह से आपको अपने आंसर्स का गणना करनी है। और उसके बाद में नीचे कॉलम एक दिया हुआ है, click here to download answer key हमने देख लिया, पेपर देख लिया। इसके बाद में दिया हुआ है नंबर ऑफ ऑब्जेक्शंस। तो नंबर ऑफ ऑब्जेक्शंस में आपको यहां क्लिक करना है, जिससे एक दो तीन चार पांच, आप पांच में से पांच ऑब्जेक्शन आप लगा सकते हैं, जिसमें पहले ऑब्जेक्शन पे मैं क्लिक कर रहा हूं तो इसके बाद में आपको पूरी डिटेल नीचे खुल जाएगी इस तरह से। जैसे आपने ये ऑब्जेक्शन पे क्लिक किया, एक नंबर पे पहला ऑब्जेक्शन आप लगा रहे हैं, तो ऑब्जेक्शन नंबर वन यहां लिखा हुआ है। इसमें प्रश्न संख्या, कितने क्वेश्चन, कितने नंबर क्वेश्चन पे आपको ऑब्जेक्शन लगाना है, तो इस तरह से सारे क्वेश्चन आपके सामने आ जाएंगे। मान लो हमें क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे लगाना है तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस को हमने ओके कर दिया। इसके बाद में यहां दिया हुआ है रिमार्क्स, टिप्पणी, यानी कि इसके बारे में आपको क्या लिखना है, वो आपको लिखना है इंग्लिश के अंदर, हिंदी में नहीं लिखेंगे, इंग्लिश में लिखना है। इसके बाद में एंटर नेचर ऑफ ऑब्जेक्शन, आपत्ति का प्रकार चुनना है कि किस तरह की आप आपत्ति लगा रहे हैं इस क्वेश्चन में। तो इसको भी जब अपन यहां से स्क्रॉल करेंगे तो ये आएगा कि इनकरेक्ट, गलत या अस्पष्ट प्रश्न। अगर प्रश्न गलत है तो इसको ओके करेंगे, अगर सभी विकल्प गलत हैं तो दो नंबर को ओके करेंगे, अगर एक से अधिक सही उत्तर है तो तीन नंबर को, और अगर गलत उत्तर कुंजी है तो चार नंबर को ओपन करेंगे। मान लो मैं, अ, हमें लगता है कि सभी विकल्प गलत हैं तो हम इसको ओके करेंगे, सभी विकल्प गलत हैं। अब इसके बाद में क्लिक here to upload करने के लिए यहां क्लिक करना है। आपको जो इसके लिए साक्ष्य अपलोड करने हैं, जो आपको प्रूफ इसके लिए देना है, वो आपको यहां देना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट वन फॉर ऑब्जेक्शन, एक नंबर यहां, तो आपको पहले से वो, वो डाउनलोड करके रखना है, अ, पीडीएफ के रूप में, और यहां से उसको अपनी फाइल में जाना है और यहां से आप उसको अपलोड कर सकते हैं। इस डॉक्यूमेंट टू फॉर ऑब्जेक्शन वन, दो डॉक्यूमेंट और ये तीन डॉक्यूमेंट, ये तीन डॉक्यूमेंट आपको उसके प्रूफ में देना है, जिसमें गाइड कभी मान्य नहीं होती है। इसमें आप एनसीईआरटी की बुक्स या फिर, अ, अगर एनसीईआरटी की बुक्स में भी नहीं मिलता है तो गूगल का प्रूफ भी आप दे सकते हैं। प्रूफ आपके पास उपलब्ध होता है, वो वो प्रूफ आप इसमें तीन प्रूफ लगा सकते हैं। तो इस तरह से आपको ये आपत्तियां दर्ज करना है। इसके बाद में ऑब्जेक्शन नंबर अगर आपको दूसरा दर्ज करना है तो दोबारा से हम यहां जाएंगे, नंबर ऑफ ऑब्जेक्शंस दो, दो नंबर, और दो नंबर में भी फिर वही होगा सेम उसी तरह से। यहां से हम उसके लिए सारी चीजें ऐड कर देंगे, इस तरह से ऐड करेंगे। और ऐड करने के बाद में ये दो क्वेश्चन होते ही यहाँ टोटल अमाउंट आ गया हंड्रेड। यहाँ अमाउंट साथ साथ चलता रहेगा। अब जितने क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन लगा रहे हो, एक और क्वेश्चन के पचास रुपए जुड़ेंगे, ऐड होंगे। और उसके बाद में यहाँ नीचे दिया हुआ है कोने में कि आपको पेमेंट कैसे करना है, प्रोसीड फॉर पेमेंट। यहाँ आपको जैसे हम ओके करेंगे तो इसमें सारी चीजें आ जाएंगी। अगर आपने सही से किया है तो यहाँ से प्रोसीड फॉर पेमेंट आपको ऑनलाइन करना है, कैसे पेमेंट होगा वो सारा इसमें सामने आ जाएगा। तो इस तरह से आपको ये काम आपको करना है आपत्ति दर्ज करने के लिए, अपना पेपर मिलाने के लिए, आंसर्स देखने के लिए, और उसके बाद में फिर आपको कैलकुलेट करना है किस स्पीड से काम चल रहा है। ये आप अंदाजा लगा सकते हैं कि दो तारीख को एग्जाम हुआ है, तीन तारीख को संडे था, आज चार तारीख को आपका पेपर अपलोड कर दिया गया है, आंसर की अपलोड कर दी गई है। अब इसमें आपत्तियां मांगी गई हैं, आपत्तियां तीन दिन का टाइम दिया है, चौथे दिन तक आप आपत्ति दर्ज करा सकते हो। जैसे ही आपत्ति दर्ज कराने का टाइम खत्म होगा उसके बाद में फाइनल आंसर की जारी की जाएगी। फाइनल आंसर की जारी होने के बाद फिर आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा। तो अब इसके अंदर ज्यादा समय नहीं लगने वाला है, बहुत जल्दी ये आपकी प्रक्रिया पूरी कंप्लीट होगी। उसके बाद रिजल्ट डिक्लेयर होगा। रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद में लगभग पंद्रह बीस दिन का टाइम हर बार मिलता है फिजिकल के लिए। इस बार भी हो सकता है कि मैक्सिमम अगर हम माने तो वन मंथ मिल सकता है। तो वन मंथ में रिजल्ट आने के बाद में जिन बच्चों का फिजिकल कमजोर है उनकी तैयारी नहीं हो सकती। जो पहले से इंटेलिजेंट है वो तो कर सकते हैं, जो पहले से रनिंग में अच्छे हैं उनको तो एक भी दिन तैयारी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक ही इवेंट होगा, सिर्फ पांच किलोमीटर की दौड़। इसके अलावा हाइट, चेस्ट, वेट देखे जाते हैं। बॉयज के लिए हाइट और चेस्ट देखा जाएगा, गर्ल्स के लिए हाइट और वेट देखा जाएगा। तो वो मैंने पहले एक वीडियो में बता रखा है, वहां से आप देख सकते हो। तो फिजिकल तैयारी के लिए जिन बच्चों का स्कोर अच्छा है, जिनको नेगेटिव मार्किंग में कम नुकसान हुआ है, जिनको कॉन्फिडेंस है कि मैं पांच गुना में आ सकता हूं, तो वो बच्चे कैटेगरी वाइज और अपने अलग अलग डिस्ट्रिक्ट वाइज अलग अलग cut off रहने वाली है। किसी की बातों में आने की जरूरत नहीं है। कोई बता रहा है आपको तो वो अपने हिसाब से बता रहा है, अपने जिले की cut off बता रहा है, अपनी कैटेगरी cut off बता रहा है। आपको सिर्फ अंदाजा ये रखना है कि अगर आपने अच्छी तैयारी की थी, आपका पेपर अच्छा हुआ है, तो आपको फिजिकल तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। फिजिकल तैयारी के लिए दो तीन ऑप्शन आपके पास होते हैं। आप सेल्फ भी तैयारी कर सकते हैं, सिर्फ रनिंग करना है, वीडियोस देख के मेरे सारे इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते हुए आप सेल्फ भी रनिंग कर सकते हैं। अगर आपको डर लगता है, अगर आपने पहले कभी किया नहीं है, तो आप कोई एकेडमी भी ज्वाइन कर सकते हैं। RIM Defence academy में भी बैचेज लगातार चल रहे हैं, बॉयज एंड गर्ल्स दोनों के लिए हॉस्टल फैसिलिटी है। इसके अलावा एक ऑप्शन और आपके पास है, उसमें आप ऑनलाइन तैयारी भी कर सकते हैं। फिजिकल के लिए, constable physical के लिए हमने ऑनलाइन तैयारी के लिए एक बैच चला रखा है, जिसमें सारी चीज मैं आपको यहाँ से एक एक चीज बताऊंगा। रोज आपको क्या डाइट फॉलो करनी है, आपको कौन कौन से इंस्ट्रक्शंस ध्यान देना है, कितनी देर आपको रनिंग करनी है, कौन कौन सी एक्सरसाइज करनी है, चेस्ट आपको कैसे फुलाना है, वेट आपको कैसे बढ़ाना है, वेट आपको कम कैसे करना है, ये सारे वीडियो मेरे एप्लीकेशन के ऊपर है। अपना एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे RIM Defence academy, और वो डाउनलोड करना है। और उसके बाद में आपको मामूली सी फीस में आप अपनी तैयारी जहां आप रहते हैं वहां से भी कर सकते हैं। एक अच्छी फैकल्टी के द्वारा हर चीज आपको इंस्ट्रक्शंस मिलेंगे, सारी चीज आपको बताई जाएगी और उससे भी आप कर सकते हैं। साथ में आप यूट्यूब पर भी लगातार मुझे फॉलो करके और अपनी फिजिकल तैयारी कर सकते हैं। अगर अब तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, यहां तक अगर आपने वीडियो देखा है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे आने वाले मेरे सारे वीडियोस आप तक पहुंच पाए और आप अपनी तैयारी को और अच्छा बना सके। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, thank you, धन्यवाद।
RIM Defence academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से RIM Defence academy app.